ताज्जुब की बात यह है कि हर कैटेगरी में विराट कोहली तो ज़रूर है डिकेड की अगर बात करें, लेकिन
जर्नलिस्ट भी कहते रहे कि ICC is not International Cricket Council, it's Indian Cricket Council. तो
अगर आप आईपीएल के परफॉर्मर हैं तो फिर आप जो है इंडियन वर्ल्ड की टीम में या जितनी भी इधर उधर की आप टीमें बनाए उसके अंदर आप शामिल हो जाएंगे।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने पिछले दिनों ICC awards के नॉमिनी प्लेयर्स घोषित किए। इसमें बहुत सारी कैटेगरीज में विराट कोहली, रोहित शर्मा, रविंद्रचंद्र अश्विन का नाम नॉमिनी प्लेयर्स के तौर पर आया, लेकिन किसी भी पाकिस्तानी प्लेयर्स का नाम इस अवार्ड्स के नॉमिनी के तौर पर नहीं आया। इस खबर से पाकिस्तानी मीडिया जला भुना बैठा है। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया की बौखलाहट साफ नजर आ रही है। मोहसिन मेहंदी ने आज की वीडियो में बताया है कि सभी कैटेगरीज में इंडियन प्लेयर्स को नॉमिनेट किया गया, लेकिन हमारे किसी भी प्लेयर्स का नाम नहीं आया। क्या पाकिस्तानी प्लेयर्स इस लेवल के नहीं है कि वो ICC के अवार्ड्स जीत पाएं? आज की वीडियो में मोहसिन मेहंदी और उसके पैनल ने और क्या कहा। So guys, let's start this very interesting video. Thank you very much.
कुछ बात करेंगे जो ICC international cricket council ने दिहाई के बेहतरीन क्रिकेटर्स के अवार्ड के लिए नामज़द किया है खिलाड़ियों को और उसकी कैटेगरीज़ बनाई हैं। तो ताज्जुब की बात यह है कि हर कैटेगरी में विराट कोहली तो ज़रूर है डिकेड की अगर बात करें, लेकिन बाबर आज़म का पूरी दुनिया में चर्चा हो रहा है, लेकिन उनको प्लेयर ऑफ the decade में शामिल नहीं किया गया।
अब तो मोहसिन जर्नलिस्ट हैं उनके, वो भी तारीफ़ कर रहे हैं, तो समझ नहीं आ रही है ये चीज़। अब या तो टैग लगा दें आप, जिस तरह हमारी प्रोग्राम में फॉर्मर क्रिकेटर्स भी ये बात कहते रहे हैं, जर्नलिस्ट भी कहते रहे हैं कि ICC is not International Cricket Council, it's Indian Cricket Council. तो अगर आपने वाकई मतलब बाबर आजम को इतनी अच्छी पिछली 5 सालों में कारकर्दगी और तमाम जो फॉर्मेट्स हैं उसमें टॉप 5 में बैट्समैन में शामिल है, अगर नहीं करना शामिल तो शायद इंडियन क्रिकेट काउंसिल ही इसको नाम दे दिया जाए।
बिल्कुल तला, और बहुत सारे आपने सही कहा कि हमारे प्रोग्राम में लोग ये बात करके कहें कि ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं इंडियन क्रिकेट काउंसिल है। सर क्या हो रहा है ये? हम तो अभी बात कर रहे थे कि कराची से लड़के टीम में नहीं आ रहे, लेकिन जो पाकिस्तान टीम में लड़के खेल रहे हैं वो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जो डिकेड बना रहा है उसकी नॉमिनेशन में नहीं आ पा रहे।
अच्छा देखिए, आपने अभी कहा कि सीनियर प्लेयर्स और जो हमारे सीनियर साथी उन्होंने कहा कि ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं इंडियन क्रिकेट काउंसिल है, तो इसमें किसी किस्म की कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई आपको हैरत अंगेज बात भी नहीं है, इसमें आपको परेशान भी होना चाहिए कि इंडिया एक पावर हाउस है फाइनेंशियल और वो ICC को जिस तरह चाह रहा है डिक्टेट कर रहा है। चले मैं एक बात और आगे लेके चलता हूं कि अगर आप IPL के परफॉर्मर हैं तो फिर आप जो है इंडियन वर्ल्ड की टीम में या जितनी भी इधर उधर की आप टीमें बनाए उसके अंदर आप शामिल हो जाएंगे। तो अब जैसे पाकिस्तान टीम में आने का क्राइटेरिया ये हो गया कि आपको PSL में अच्छा परफॉर्म करना है, वैसे ही अब ये क्राइटेरिया बन गया कि जनाब आप IPL में जितना अच्छा परफॉर्म करेंगे उतना ज्यादा चांस होगा कि आप ICC की टीमों में भी आएंगे।
अच्छा अशर, हमारे YouTube channel पे इंडियंस काफ़ी फॉलो करते हैं हमें, तो ये बात कंफर्म है कि अगर IPL में आप अच्छा परफॉर्म करेंगे तो आप ICC की टीम ऑफ the year या डेकेड के
और जी हाँ,
लेकिन आईपीएल के बाद तो
भाई
अवार्ड में आ सकते हैं।
विराट कोहली को तलहा लोग कह रहे हैं कि कप्तानी से हटाओ आरसीबी की।
आप देखिए, इसमें बहुत एक वेटेज है। मैं ये नहीं कह रहा कि 100% जो आईपीएल में परफॉर्म करता है वो टीम के अंदर आ जाता है, लेकिन उसकी बहुत बड़ी वेटेज है और इसमें आप इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को ज्यादा शामिल करें।
ठीक है, तंजिया
इंडियन क्रिकेटर्स तो ठीक है, उनका अपना एक निजाम है, हमने उसकी काफी तारीफ की है, डोमेस्टिक में वो बड़ा अच्छा परफॉर्म करते हैं।
सही,
मैं इंटरनेशनल की बात कर रहा हूँ। और जहां तक बाबर आजम की बात है भाई, तो अब तो मेरे ख्याल में यही रह गया कि बाबर आजम जो है दांत से नारियल तोड़े, शायद फिर आईसीसी को उसकी परफॉर्मेंस नजर आ जाए, वरना उसने जिस तरह परफॉर्म किया है, जितना कंसिस्टेंटली परफॉर्म किया है, उसके एवरेजेस देख ले।
बिल्कुल सही, बिल्कुल
और विराट कोहली इतनी विनिंग टीम्स का हिस्सा नहीं रहे टूर्नामेंट्स के स्पेशली जितना बाबर आजम रह चुके हैं और परफॉर्म करे।
सही सही, बिल्कुल
I don't know अब क्या किया जाए। तो मेरे ख्याल में ये बिल्कुल आया बात है, इसमें कोई हैरत अंगेज बात नहीं होनी चाहिए कि इंडियन बोर्ड जो है अपने फाइनेंशियल मसल की बदौलत आईसीसी को रूल करता है और मेरे ख्याल में वो करता रहेगा जब तक इसका अल्टरनेट नहीं आएगा। लेकिन I think मेरे ख्याल में बाबर आजम को इंक्लूड ना करके खुद इंडिया के अंदर से बहुत सारे लोग जो हैं वो भी हैरत ज़दा हो जाएंगे, यार ये कुछ आईसीसी ने कुछ ज्यादा ही कर दिया हमारी मदद से।
<laughs> ठीक है, आईसीसी ने कोई ज़्यादा ही कर दिया कि बाबर आजम को किसी भी मतलब ना T20 में है, ना ODI में है, ना टेस्ट में है, तो किसी में भी नामजद नहीं किया
सही,
मतलब it doesn't make sense, it doesn't make sense कि एक आदमी जो इतना कंसिस्टेंट परफॉर्मर है, और सबसे बड़ी बात आप देखें कि विराट कोहली की आप इतनी तारीफ करते हैं, बाबर आजम भी उसी कैटेगरी का है जो
गया। Javed साहब ठीक,
बिल्कुल
प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट खेलता है।
बिल्कुल उसी कैटेगरी का बाबर आजम भी है जिस तरह विराट कोहली का, और खासतौर पर वसीम अकरम ने भी रिसेंटली ये बात करी थी कि मवाजना जो है वो, अशर हम आपकी जानिब
वो हथौड़ी या कुल्हाड़ी उठा के नहीं मारता।
किया जा सकता है।
आएंगे, मवाजना किया जा सकता है विराट कोहली और बाबर आजम का। जावेद साहब क्या ऐड करेंगे? बाबर आजम तो किसी भी फॉर्मेट में नहीं है, हाँ टेस्ट में यासिर शाह जगह बनाने में कामयाब हो गए, ऑफकोर्स उन्होंने टेस्ट में अच्छी कारकर्दगी दिखाई, लेकिन बाबर आजम
देखिए, मैं पार्टली अशर साहब की बात से इत्तेफाक भी करता हूँ, लेकिन एक साथ में एक अपोजिंग व्यू भी है मेरा।
जी जी बिल्कुल।
मेरा व्यू ये है कि आप 1 या 2 साल इंतज़ार करें, अभी हम बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी का चर्चा ना करें।
होंगी गलतियों के चक्कर में कहीं मिसबा साहब का आखिरी ओहदा जो रह गया वो भी ना चला जाए, इस पर बातचीत करेंगे। लेकिन हम बिग थ्री का असर अंदाज होना, जो कि ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और इंडिया, उसका आईसीसी पर असर अंदाज होने की बात करते हैं तो उसमें ज़ाहिर ऑस्ट्रेलिया भी है, तो ऑस्ट्रेलिया में कौन असर अंदाज होगा? अशर, ऑस्ट्रेलिया का टूर कर रही है इंडियन क्रिकेट टीम और वहाँ पर काफ़ी मुश्किलात उनको हो सकती हैं, और ख़ासतौर पर डेविड वार्नर, उनका भी हालिया बयान है कि अगर मेरे साथ कोई अब्यूजिव लैंग्वेज किसी ने इस्तेमाल की या कोई लफ्जी वार करने की कोशिश की तो मैं अपना जवाब जो है अपने बल्ले से दूंगा। और आपको याद होगा पाकिस्तान के खिलाफ 300 प्लस उन्होंने किया था, तो रेडी तो वो भी हैं फिर इंडिया के लिए, तो कितनी मुश्किलात हो सकती हैं इंडियन क्रिकेट टीम को?
अच्छा, पहली बात तो यह कि डेविड वार्नर ने टाइगर वुड्स के मशहूर ज़माना अल्फाज यूज किए हैं। टाइगर वुड्स चूंकि आप जानते हैं सियाह फॉर्म थे, तो उन्होंने जुमला किया था।
बिल्कुल
अच्छा, मजे की बात यह है कि आप लोग देखें कि ये बात उस मुल्क का प्लेयर कह रहा है जो मशहूरी स्लेजिंग के लिए, मतलब ऑस्ट्रेलियंस ने तो किसी को नहीं छोड़ा कि जो भी उनके यहाँ आता था वो उसको इतनी स्लेजिंग करते थे कि बेचारा प्लेयर्स रो जाते थे।
हम्म हम्म
लेकिन यहाँ मैं घूम फिर के अपनी उसी बात पे आऊंगा कि अगर आपने ज्यादा डेविड वार्नर बातें की तो उसको पता है कि अगले साल आईपीएल दोबारा है और बहुत ज्यादा दूर नहीं है, विंडो अप्रैल के अंदर वो होगी, तो जरा वो भी तहम्मुल से बात कर रहे हैं, वरना ऑस्ट्रेलियंस का मिजाज नहीं, ऑस्ट्रेलियन सबसे बदतमीज क्रिकेटर्स दुनिया में मशहूर हैं।
हम्म बिल्कुल सही, बिल्कुल
तो ये बात देखिए। और अभी मैं काफी, मोहसिन ने भी मुझे काफी चीजें भेजी थी तो मैं स्टडी कर रहा था। देखिए, मुकाबला तो होगा ये बड़ा टफ, और मेरे ख्याल में ऑस्ट्रेलिया को जितने भी स्कोर सेटल करने हैं इंडिया के खिलाफ, वो यही मौका है।
जी जी
उनके पास स्मिथ भी है, सब कुछ है, लेकिन मुझे इंडिया की जो बॉलिंग पावर है वो ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज्यादा अटैकिंग होती हुई दिखाई नहीं दे रही। ठीक है, वो अपने ग्राउंड से करते हैं।
बिल्कुल, आप इंडिया की बॉलिंग पावर की बात करें, लेकिन उन्हीं के कोच जो रवि शास्त्री हैं उन्होंने अपनी खुद ही मुश्किलात बता दी हैं कि हमें क्या क्या मुश्किलात होंगी। ये भी एक कल्चर है कि एक कोच खुद बता रहा है कि भाई रोहित शर्मा या ईशांत शर्मा का ना होना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल का बायस बनेगा।
रवि
तो अशर, इस पर आप क्या कहेंगे, क्योंकि यहाँ जो जावेद मियांदाद जिस तरह उन्होंने कहा था कि हमारे कोच जा रहे हैं बाहर, कोई कॉपी पकड़ा हुआ है, कोई पेंसिल पकड़ के बैठा हुआ है, तो इस पर क्या कहेंगे?
भाई देखिए, जावेद भाई का बिल्कुल एक डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट है। आपको याद होगा जब ये पहली दफा कोच बने थे और आजहानी बॉब वुलमर को हटाया गया था, तो जावेद भाई मेरे ही प्रोग्राम में बैठ के कहते थे कि लैपटॉप की क्रिकेट नहीं चलेगी।
जी
तो उनका एक अपना स्टाइल है काम करने का।
सही।
तो वो अब वो कहते हैं, वो देखिए जावेद भाई स्ट्रीट स्मार्ट क्रिकेटर थे, तो वो गली से सीख के आए थे और वही वाली टैक्टिक्स इंटरनेशनल क्रिकेट में वो आती रही थी। रवि शास्त्री ने बिल्कुल सही बात की और मेरे ख्याल में जब कि कोच को पता होता है ना कि मैं इस टूर पे एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा है लेकिन कहीं पर मार पड़ सकती है, तो वो पहले ही 2-3 जुमले कह के अपने आप को सेफ साइड पे कर लेता है यार कि फला। लेकिन वही बात है, अगर आप अब एक रोहित शर्मा है तो आप राइजिंग स्टार है और रोहित शर्मा नहीं है तो आप ऐसी डरी डरी बातें कर रहे हैं, तो फिर इसका मतलब आप बहुत बड़ी टीम नहीं है, आप एक प्लेयर के चलने पर, वो भी अपनी फेवरेबल कंडीशन में चलने पर इतनी बड़ी बातें करते हैं।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है। भारतीय क्रिकेट टीम को और दौरा ऑस्ट्रेलिया पर मुश्किलात पेश आ सकती हैं। जावेद साहब, पाकिस्तान न्यूजीलैंड का दौरा कर रहा है, ये वही न्यूजीलैंड है जिसके अगेंस्ट इंडिया ने भी दौरा किया था कोविड-19 के लॉकडाउन से पहले, और जब सीरीज उसके बाद ज़ाहिर रुक गई थी।